नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम आर्यन है। Success Plus Academy के इस नई करंट अफेयर सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है। इंडिया ने अग्नि फाइव का सफल परीक्षण जो कि मैक्सिमम कैपेसिटी के साथ इस बार सफल हुआ है, जिसमें 5000 से 5500 किलोमीटर उसकी मैक्सिमम रेंज है। अब इसमें इंडिया का कहना है कि कुछ नई टेक्नोलॉजी के साथ उसको लॉन्च किया गया, जिससे इसकी टारगेट रेंज इंक्रीज हो गई है। अब दोस्तों, Agni 5 missile है क्या? अब ये एक न्यूक्लियर केपेबल मिसाइल है जो कि यूज़ करता है three stage solid fuel engine और जो कि इंडिया की डिफेंस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जो है, defence research and development organisation DRDO के द्वारा डेवलप किया गया है। अग्नि मिसाइल्स के हिस्ट्री पे देखें तो अर्ली 1980s में integrated guided missile development programme, जिसको कि हमारे former president doctor APJ Abdul Kalam ने स्टार्ट किया था, अब जिनको आप मिसाइल मैन के नाम से जानते हैं। अब अग्नि मिसाइल्स जो कि मीडियम से इंटरनेशनल वर्जन्स के हैं, यानी वर्जन वन से वर्जन फाइव तक जिनकी रेंजेस वेरी करती है, उसका रेंज जो है टारगेट हिट करने का वो 700 किलोमीटर से, जिसके लिए अग्नि वन का 700 किलोमीटर है, उससे 5000 किलोमीटर जो अभी अग्नि फाइव का रेंज बताया जा रहा है। 2021 में डीआरडीओ ने सक्सेसफुली टेस्ट किया था अग्नि पी, जो कि एक कैनिस्टराइज मिसाइल है जिसकी रेंज कैपेसिटी बिटवीन 1000 टू 2000 है। कैनिस्टराइज कैनिस्टराइज मीन्स अब ये मिसाइल्स केपेबल होते हैं शॉर्ट नोटिस पे लॉन्च करने में through its improvement in storage and handling features में। अब इसका मतलब ये हुआ कि मिसाइल्स को रोड या फिर रेल प्लेटफॉर्म पे भी डिप्लॉय करके छोड़ा जा सकता है, जिसमें ये बहुत ही आसानी से डिप्लॉय और लॉन्च हो जाएंगे एक क्विकर पेस पे। अग्नि सिक्स भी अंडर डेवलपमेंट में है, जिसकी रेंज जो है बताई जा रही है वो 8000 किलोमीटर तक होगी। अभी जो अग्नि फाइव का टेस्ट हुआ है, जिसमें इंडिया और टाई इंडिया और चाइना का जो क्लैश हुआ है, एक्चुअल लाइन ऑफ कंट्रोल जो कि तवांग में है, उसके जस्ट पाँच दिन बाद इंडिया ने टेस्ट किया है इस मिसाइल का सक्सेसफुल। अब धरती की रेडियस है चौंसठ सौ किलोमीटर लगभग। अब इससे आधी दुनिया से ज़्यादा इस मिसाइल के रेंज के अंदर में टारगेट के अंदर कवर्ड है। अब इससे हमारे पड़ोसी देश को काफ़ी चिंता होने वाली है इस बात पे, जैसे चाइना हो गया, पाकिस्तान हो गया। चलिए, सिक्सटीन दिसंबर को विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। 1971 का जो वॉर लड़ा गया था इंडिया और पाकिस्तान के, उसी के जीत के दिवस में हम लोग ये सिक्सटीन दिसंबर को विजय दिवस के रूप में मनाते हैं, जिसमें जानते हैं कि उस समय का जो 1971 का जो ईस्ट पाकिस्तान था वो बांग्लादेश बना था, जिसमें रिकॉर्ड ब्रेकिंग इंडियन आर्मी द्वारा सरेंडर करवाया गया था पाकिस्तानियों का। लगभग तिरानवे हजार पाकिस्तानी ने सरेंडर किया था इंडियन इंडियन आर्मी को, और ये अभी तक की सबसे बड़ी सरेंडर थी। नरेंद्र मोदी ने भी इस पे ट्वीट किया था कि on the eve of Vijay Diwas attended at home reception at army house, India will never forget the valour of our armed force that led to win in the 1971 war. आगे देखते हैं, Russia fires more than 70 missiles. अभी तक का उन्होंने जब से ये वॉर शुरू हुआ है russia ukraine में, उसमें सबसे one of the biggest attack Ukraine पे किया उन्होंने, जिसमें 70 से ज़्यादा मिसाइल उन्होंने इस पे फायर किया है Ukraine पे, जिसमें कि वहाँ की जो सेकंड बिगेस्ट सिटी है किएव, उसका जो इमरजेंसी ब्लैकआउट हुआ है पावर का, ऐसा Ukraine के ऑफिशियल्स ने कहा है। और उनके जो प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, उन्होंने कहा है कि रशिया के, रशिया के पास और भी ऐसे ऐसे फायर करने के लिए इनफ मिसाइल्स हैं, तो अपने एलाइज से उन्होंने इसके लिए गुहार लगाई है कि कुछ इम्प्रूव्ड बेटर डिफेंस सिस्टम उन्हें दे ताकि इसको डिफेंड करे। पर जैसा कि आप लोग देखते ही आए हैं कि Ukraine हमेशा से स्ट्रांग इनफ रहा है और फाइट बैक किया है, एलाइज ने भी मदद किया है उनके, बट देखना होगा ये कितना उनको मदद करता है और कब तक ये वॉर चलता है। हमारी पीएम मोदी से भी व्लादिमीर पुतिन की बात हुई थी, जिस पे वो जी ट्वेंटी समिट के बारे में बात किए और russia ukraine क्राइसिस पे उन्होंने इशू पे उन्होंने कहा कि ये बातचीत से सुलझाने वाला मसला है, इसको बात से आप लोग कोशिश कीजिए सुलझाने का। ऐसा देखते हैं एक नए क्विज पे, जो कि what is the name of Pradhan Mantri Kaushal को काम कार्यक्रम, जिसके ऑप्शंस ए हैं प्रधानमंत्री विरासत का समावर्धन, mission Karmayogi, Samarth scheme and finally Pradhan Mantri Svanidhi scheme. Correct answer है प्रधानमंत्री विरासत का समावर्धन। Minister of ministry affairs Smriti Zubin Irani ने इन्फॉर्म किया कि प्रधानमंत्री कौशल को काम कार्यक्रम हैज नाउ, अब उनको रीनेम कर दिया गया है प्रधानमंत्री विरासत का समावर्धन स्कीम।
जिस जिस स्कीम के अंदर पाँच स्कीम्स थे। पहला सीखो और कमाओ, Ustaad U S T T A D capital, हमारी धरोहर, नई रोशनी और नई मंजिल। इस स्कीम को पंद्रहवें फाइनेंस कमीशन के अंदर कैबिनेट के द्वारा अप्रूव किया गया। नेक्स्ट क्विज देखते हैं। Surya Kiran is a joining training exercise conducted between India and which country? Surya Kiran joint training exercise Bharat और किस दूसरे कंट्री के बीच में ट्रेनिंग एक्सरसाइज किया गया? Option A Nepal, B Sri Lanka, C France, D Australia. Correct answer है नेपाल, जिसमें सोलहवें Indo Nepal joint training exercise जो सूर्य किरण 16 है इंडिया और नेपाल के बीच में आरंभ हुआ नेपाल आर्मी बैटल स्कूल सालजी हंदी पे। सूर्य किरण एनुअली इंडिया और नेपाल के बीच में कंडक्ट करवाया जाता है। Last year fifteenth India Nepal combined Surya Kiran military training Pithoragarh Uttarakhand में हुआ था। नेक्स्ट देखते हैं, global coal demand is expected to hit on all time in 2022। आप सभी ने देखा ही होगा कि कोल का जो डिमांड है वो बढ़ते ही जा रहा है। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी जो है उन्होंने ये डेटा का एस्टिमेशन बताया है, जिसमें after tight restrictions oil supplies Russia और Ukraine के बीच में जो युद्ध हो रहा है कहीं ना कहीं उसका प्रभाव सब जगह देखने को मिल रहा है। और ये कोल का जो कंजम्पशन है वो एक्सपेक्टेड किया जा रहा है कि 2050-25 तक यही सेम रेट में इंक्रीज रहेगा, जिसमें इसका प्रोडक्शन जो है वो बढ़ाना पड़ेगा। अब दुनिया की तीन सबसे लार्जेस्ट कोल प्रोड्यूसर हैं, चाइना नंबर वन पे, सेकंड इंडिया और इंडोनेशिया। अब आईईए इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी क्या है? ये एक ऐसी एनर्जी एजेंसी है जो वर्क करती है डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के साथ पूरी दुनिया में, ताकि एक ताकि एक शेप एनर्जी पॉलिसी और सिक्योर सस्टेनेबल फ्यूचर के लिए हम कुछ नया पॉलिसीज बना सकें। आगे देखते हैं, scientist simulate baby wormhole without rupturing space and time. जी हाँ, साइंटिस्ट ने एक wormhole क्रिएट किया है जो कि प्रैक्टिकली अभी नहीं हुआ है, थियोरेटिकली अचीवमेंट उन्होंने कर लिया है, जिसमें उनका कहना है कि ये काफ़ी छोटा है और ये फिजिकल space में एग्जिस्ट नहीं करता है, बट रिसर्चर का दावा है कि उन्होंने क्रिएट किया है जो कि थियोरेटिकली एक wormhole है। अब कोई भी चीज़ तो पहले थियोरेटिकली क्रिएट होगी, फिर उसका प्रैक्टिकल आयाम मिलेगा उसे। अब इसमें उन्होंने क्या अनाउंस किया है कि दो छोटे छोटे मिनिस्क्यूल ब्लैक होल्स को क्वांटम कंप्यूटर में क्रिएट करके और एक मैसेज ट्रांसमिट किया है दोनों के बीच में। अब ये जो मैसेज ट्रांसफ़र किया गया है दो black hole के बीच में, इससे एक ट्रेवर्सेबल wormhole अपीयर हुआ है, जिसमें space और टाइम में कोई फिजिकली रप्चर क्रिएट नहीं हुआ है। अब पहले देखते हैं कि एक wormhole क्या होता है। आप सभी ने डॉक्टर स्ट्रेंज की मूवी देखी होगी, जिसमें एक सर्कल के थ्रू वो एक जगह से दूसरे जगह पे ट्रांसफ़र होता है, जहाँ पे एक पोर्टल खोलता है वो और एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफ़र ट्रांसफ़र खुद को कर पाता है या फिर किसी भी दूसरे बंदे को वो ऑटोमेटिक उसमें भेज देता है। ऐसा आपने इस मूवीज़ में काफ़ी देख, देखा होगा। अब मिसाल के तौर पे समझिए कि एक ऐसा wormhole जो अभी हम लोग जो बिलियंस ऑफ लाइट ईयर दूर है black hole, जिसके बारे में केवल अभी हम कल्पना कर पा रहे हैं सोचने का। अब एक ऐसा wormhole क्रिएट होता है जो यहाँ से और उस black hole के नज़दीक का डिस्टेंस को ना एकदम माइनर कर देगा। आपको उस पोर्टल के थ्रू उस black hole के पास जाने का रास्ता मिल जाएगा। अब क्या थियोरेटिकली जो चीज़ें हैं उसका कोई प्रैक्टिकल अनुमान है? अभी एक सबसे पहले इमेज रिलीज की गई है इवेंट होराइजन टेलीस्कोप के द्वारा एक black hole की, जिसमें उसका नाम है सैगिटेरियस ए, जिसमें बहुत सारे इवेंट होराइजन के टेलीस्कोप ऑब्जर्वेशन थे, उनसे उस इमेज को एक्सट्रैक्ट किया गया। अब black hole थियोरेटिकली तो रिसर्च करके पता कर चल गया था कि वो एग्जिस्ट करती हैं, बट उसका प्रैक्टिकल इमेज इस टेलीस्कोप के द्वारा पता चला। तो wormhole को कहा जाता है कि एक शॉर्टकट है space टाइम का। साइंस फिक्शन में बहुत सारा फेमस है, but they have never seen, but according to Einstein general theory of relativity they might exist. Scientists इसको आइंस्टीन रोजन ब्रिज भी कहते हैं, after name of two physicist, वो जो कि अल्बर्ट आइंस्टीन और नेथन रोजन हैं। दोस्तों ये क्विज है, इसका आप जवाब कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। दो क्विज हैं जिसका आंसर मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में आपको दे दूंगा। दोस्तों इस वीडियो के बारे में अपने सुझाव आप इस कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। दोस्तों आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।